ओम नमः शिवाय। Namaskar Doston, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Vrat Tyohar Totke। मैं हूं आपके साथ rimjhimsharma। Raksha Bandhan का त्योहार, जी हाँ, साल 2020 में रक्षाबंधन का त्योहार 3 अगस्त को हम मना रहे हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं, रक्षाबंधन का त्योहार भाई बहन के बीच के अटूट प्रेम को दर्शाता है। इस दिन बहनें अपने भाई की कलाई पर राखी रक्षा सूत्र बांधती हैं, इसी विश्वास के साथ कि किसी भी परिस्थिति में भाई उनके साथ खड़े हैं और भाई अपनी बहन से अपनी कलाई पर राखी बंधवाकर उन्हें ये विश्वास दिलाते हैं कि वो हर पल हर पल उनके साथ हैं, चाहे परिस्थिति किसी भी तरीके की क्यों ना हो। तो किसी भी विपरीत परिस्थिति में बहन का साथ देने के लिए भाई अपनी तत्परता का विश्वास उस दिन अपनी बहन को दिलाते हैं। बहुत ही अटूट प्रेम होता है भाई और बहन का, और ये जो प्यार है, चाहे कितनी भी नोकझोंक क्यों ना हो, बहुत ज्यादा गहरी होती है। और रक्षाबंधन पर्व के दिन हम इसी प्यार को दर्शाते हैं। भाई के कलाई पर बहनें राखी बांधती हैं और भाई आशीर्वाद देते हैं अपनी बहनों को। तो जैसा कि मैंने बताया दोस्तों, इस साल 3 अगस्त को श्रावण मास की पूर्णिमा तिथि है। श्रावण मास की पूर्णिमा तिथि को ही हम रक्षाबंधन का त्योहार मनाते हैं। और इस साल की अगर हम बात करें, बहुत ही शुभ संयोग है। इस साल श्रावण मास की पूर्णिमा तिथि को श्रावणी नक्षत्र भी है, साथ ही सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है। तो बहुत ही सुंदर योग है इस बार रक्षाबंधन के दिन। तो पूर्णिमा तिथि की आपको मैं बता दूं, तिथि कब से प्रारंभ हो रही है और कब तक रहेगी। 3 अगस्त को पूर्णिमा तिथि प्रारंभ होगी आपको 2 अगस्त को रात के इक्कीस बजकर अट्ठाईस मिनट पर और समाप्त हो जाएगी तिथि 3 अगस्त को, यानी कि जिस दिन हम रक्षाबंधन का त्योहार मनाएंगे उस दिन रात्रि इक्कीस बजकर मतलब नौ बजकर सत्ताईस मिनट पे। इस वीडियो में रक्षाबंधन से जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी मैं आपको देने जा रही हूं। मैंने आपको बताया कब है, अब मैं आपको बताऊंगी भद्रा काल, जो कि सबसे ज्यादा मान्य होता है रक्षाबंधन के दिन। रक्षाबंधन आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं, लेकिन भद्रा काल में कभी भी रक्षाबंधन का त्योहार नहीं मनाया जाता, बहनें राखी नहीं बांधती हैं। तो हमें भद्रा काल देखना होता है, शुभ मुहूर्त हमें और क्या देखना है, किस वक्त शुभ मुहूर्त है, पूरे दिन अगर हम राखी बांधना चाहते हैं तो किन किन वक्त पर बांधें जो कि सबसे शुभ मुहूर्त होगा, किन नियमों का हम पालन करें राखी बांधते वक्त, और हमें क्या कुछ रक्षाबंधन के दिन करना चाहिए। इन तमाम जानकारियों के लिए ये वीडियो आप जरूर देखें, अंत तक देखें, बहुत आपके लिए उपयोगी होगा। इस साल आप भी अपने भाई की कलाई पर राखी बांधने जा रही हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक देखकर पूरी जानकारी जरूर लें। वीडियो पसंद आए तो जरूर आगे से शेयर करें, लाइक करना ना भूलें। अगर मेरे चैनल पर आप नए आए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, इस बार रक्षाबंधन की अगर हम बात करें, पूर्णिमा तिथि को भद्रा काल पड़ रहा है, सुबह सवा सात बजे खत्म हो जाएगा भद्रा काल। भद्रा काल में हमें राखी नहीं बांधनी होती। अब बता दें कि शुभ मुहूर्त क्या होगा रक्षाबंधन के लिए। शुभ मुहूर्त बहुत जल्द सुबह शुरू हो जाएगा, साढ़े नौ बजे से नौ बजकर छब्बीस मिनट के बाद से आप राखी बांध सकते हैं। सुबह का जो शुभ मुहूर्त होगा वो नौ बजकर छब्बीस मिनट से आप साढ़े दस तक राखी बांध सकते हैं। दोपहर की बात करें तो दोपहर से लेकर शाम तक इस दिन बहुत ही अच्छे सहयोग है और आपको समय देखने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। आप एक बजे से अगर राखी बांधना शुरू करते हैं, जो चाहते हैं एक बजे के बाद राखी बांधना, वो एक बजे से शाम के साढ़े सात बजे तक राखी बांध सकते हैं किसी भी वक्त, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद जैसा मैंने बताया एक और शुभ मुहूर्त है, लेकिन जो लोग पूर्णिमा तिथि को मानकर बांधेंगे वो इस मुहूर्त में नहीं बांधेंगे, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया पूर्णिमा तिथि समाप्त हो जाएगी नौ बजकर सत्ताईस मिनट पर। एक जो चौथा शुभ मुहूर्त मैं आपको बता दूं वो रात्रि के साढ़े दस बजे से बारह बजे तक का है। जो पूर्णिमा तिथि नहीं मानते हैं लोग वो बांध सकते हैं, लेकिन जो मानते हैं वो नहीं बांधेंगे। तो कुल मिलाकर पूरे दिन तीन अगस्त को बहुत ही अच्छा संयोग है। सुबह साढ़े नौ बजे के बाद आप कभी भी राखी बांध सकते हैं। राखी बांधने के लिए दोस्तों कुछ नियमों का भी हमें पालन करना होता है, जो जानकारी हमें बहुत ज़रूरी है। रक्षाबंधन की हम थाली सजाते हैं तो थाली में हमें किन चीज़ों को ज़रूर रखना चाहिए। थाली में हमें रखना चाहिए कुमकुम, दही रखें, अक्षत रखें। अक्षत जब आप रखें तो ये कोशिश करें कि साबुत अक्षत हो, खंडित अक्षत हम नहीं रखते हैं। अक्षत रखें, उसमें एक दीपक रखें। दीपक की बाती दो हमेशा लग, लगानी चाहिए, तो दो बातियों के साथ मिलाकर एक दीपक तैयार करके रखें। आप पुष्प भी रख सकते हैं, अपनी राखी रखें आप, जो राखी आप अपने भाई की कलाई पर बांधने वाली हैं, साथ ही मिठाई रखें। तो ये चीजें हैं जो कि रक्षाबंधन की थाली में होनी चाहिए। अब आपके भाई आपके साथ हैं, आपको राखी बांधनी है, आपको भाई को बिठाना है, दिशा का ख्याल रखते हुए आपको भाई को बिठाना है पूर्व दिशा में। जब आप भाई की कलाई पर राखी बांधें तो आपका मुंह होना चाहिए पश्चिम दिशा में। तो पूरब और पश्चिम में भाई बहन एक दूसरे के आमने सामने होकर राखी बांधें। राखी भाई की हमेशा सीधी कलाई में बांधनी चाहिए, इस बात का भी हमें ध्यान रखना है। राखी बांधते समय भाई का और बहन का दोनों का सिर ढका होना चाहिए, ये भी ज़रूरी है। भाई के सिर पर आप रुमाल रख सकती हैं, अपने सिर पर दुपट्टा, चुन्नी, आपके पास जो उस वक्त मौजूद है चीज़ वो ज़रूर रखिए और सिर ढक ढक कर रखिए, ये ज़रूरी है। अब सबसे पहले आप कुमकुम लगाएंगी भाई को। कुमकुम लगाने का तरीका भी बता दूं आपको।
कुमकुम अगर आपके छोटे भाई हैं आपसे तो आप अंगूठे से लगाइए, अगर भाई आपसे बड़े हैं तो आप अनामिका उंगली का इस्तेमाल कीजिए, जैसे हम बड़ों के लिए कुमकुम लगाते हैं। कुमकुम के बाद आप अक्षत कुमकुम पर लगाएं, दही का टीका लगाएं। बहुत ही शुभ होता है रक्षाबंधन के दिन इस तरह से अपने भाई को कुमकुम और तिलक लगाना। इसके बाद आप सीधी हाथ में भाई की कलाई पर राखी बांधें। राखी बांधने के बाद आप भाई को की आरती उतारें और उसके बाद उनका मुंह मीठा जरूर कराएं। भाइयों के लिए मैं ये कहूंगी, जो भाई राखी बंधवा रहे हैं इस दिन बहन से आशीर्वाद लेना बहुत ही शुभ होता है। तो बहन से आप राखी बंधवाने के बाद ज़रूर आशीर्वाद लें। ये आशीर्वाद उसी तरह का है, विश्वास दिलाने की जो प्रथा चली आ रही है रक्षाबंधन की, जो कि हम आपकी किसी भी परिस्थिति में साथ हैं बहन, हम आपकी हमेशा रक्षा करेंगे और आपको घबराने की किसी भी परिस्थिति में कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत ही प्यार का ये त्यौहार है, प्यार के प्रतीकात्मक रूप में मनाते हैं। कई पीछे पौराणिक कथाएं भी हैं। सबसे जो पहली पुरानी कथा है उसके बारे में थोड़ा मैं आपको बता दूं। ऐसा माना जाता है कि माता लक्ष्मी ने राजा बलि को सर्वप्रथम राखी बांधी थी और तब से इसकी शुरुआत हुई। कई कथाओं में इसका जिक्र है कि द्रौपदी ने भगवान श्री कृष्ण को राखी बांधी थी और तब से इसका चलन और ये प्रथा और ये जो त्योहार हम मना रहे हैं वो शुरू हुआ। तो इस तरह की कई पौराणिक कथाओं के साथ हम आज भी बड़े ही उल्लास के साथ रक्षाबंधन के इस त्योहार को मनाते हैं। दोस्तों, रक्षाबंधन का त्योहार भाई बहन के बीच परस्पर प्रेम का त्योहार है, लेकिन कई बार हमारे बहन नहीं होती, हमारे भाई नहीं होते, तो हम ऐसी परिस्थिति में क्या करें? क्या हम त्योहार को नहीं मनाएं? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। सभी को त्योहार मनाने का पूरा हक है, सभी मनाएं, खुशियों से मनाएं, उल्लास के साथ मनाएं। जिनकी बहन नहीं है वो देवी देवताओं की तस्वीरों, मूर्तियों को भी राखी बांधते हैं। ये प्रथा भी बहुत पुरानी रही है। जिनके भाई नहीं है वो भी ऐसा करें। जिन बहनों के भाई नहीं है वो किसी भी देवता के हाथ में राखी बांध सकती हैं, उन्हें भाई बना सकती हैं, उनका आशीर्वाद ले सकती हैं। जिन भाइयों की बहन नहीं है वो देवियों को राखी अर्पित कर सकते हैं और रक्षाबंधन के दिन उनका शुभाशीष ले सकते हैं। एक और बात है, जिस तरीके से हम साथ रहते हैं और आमने सामने राखी बांधते हैं, लेकिन कई बार है कि हम साथ नहीं हैं भाई बहन, हम दूर हैं एक दूसरे से, तो क्या करें? पहले भी ऐसा होता आया है, पोस्ट के माध्यम से हम राखी भेजते थे, चाहे बहन और भाई किसी भी दूसरे शहर में क्यों ना हो, विदेशों में क्यों ना हो। अब तो और भी ज़्यादा टेक्निक्स हैं, अब तो हम ईमेल से भी राखी भेज देते हैं, ऑनलाइन राखी भेजते हैं, इस तरह की प्रथा आ गई है। अभी भी पोस्ट से राखी भेजती हैं बहनें और भाई अपना शुभाशीष बहनों को देते हैं। तो इस तरह की चीज़ें भी आज भी चली आ रही है। देश में नहीं विदेशों में भी बड़े उल्लास के साथ रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाता है। जो भी भारतीय रहते हैं दूसरे मुल्कों में वो भी इस दिन इस त्यौहार को उतनी ही उल्लास के साथ मनाते हैं जैसा हम अपने देश में यहाँ रहकर मना रहे होते हैं। तो इस बार रक्षाबंधन के दिन आप भी इसी तरीके से पूरे जोश के साथ, पूरे उल्लास के साथ भाई के साथ खूब अच्छा वक्त बिताइए। भाई अगर आपके साथ नहीं हैं तो उस दिन ज़रूर उनसे आप उनको अगर पोस्ट के ज़रिए राखी भेज चुकी हैं तो फ़ोन कर उनसे बात कीजिए, उनका आशीर्वाद लीजिए। भाई भी ये ज़रूर करें, अगर बहन साथ नहीं है, बहन ने राखी भेजी है, उन्हें मिल गई है, तो ज़रूर उनसे राखी बांधने के बाद वो बात करें। आजकल तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए हम वीडियो कॉल्स पे बात कर लेते हैं, ऐसा करें और आशीर्वाद एक दूसरे का ज़रूर लें। बहुत ही शुभ होता है ये और इस शुभता भरे दिन हमें भाई और बहन को एक दूसरे के प्रति जो प्रेम है वो ज़रूर दिखाना चाहिए। तो दोस्तों, रक्षाबंधन से जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में मैंने आपको दी है। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें। अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर पूछ सकते हैं और आगे शेयर करना वीडियो को ना भूलें। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। एक बार सभी से अपने सभी व्रत त्योहार टोटके परिवार के भाइयों को, बहनों को रक्षाबंधन की मैं अग्रिम शुभकामनाएं देती हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया।